नमस्कार, बुलेटिन कोविड 19 में आप सबका स्वागत है और मैं हूँ याशु गांधी। कोविड 19 के कई एसिम्प्टोमेटिक मामलों के मद्देनजर किसी क्षेत्र विशेष में कोविड से संक्रमित मामलों का अनुमान लगाना संबंधित अधिकारियों के लिए बहुत बार मुश्किल हो जाता है। ऐसे में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी गांधीनगर के शोधकर्ताओं ने सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के अपशिष्ट जल में कोविड 19 का पता लगाकर अहमदाबाद में इसके प्रसार को रोकने का प्रयास किया है। कोविड 19 वायरस मल, मूत्र, मानव लार, खांसी और थूक के रूप में पानी के साथ बह जाता है और इसीलिए सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में कोविड 19 एक क्षेत्र विशेष में कोविड 19 मामलों में वृद्धि की प्रारंभिक चेतावनी दे सकता है और इसीलिए आईआईटी गांधीनगर के वैज्ञानिकों ने अहमदाबाद नगर निगम के 106 पिराना संयंत्र के सीवेज पानी में कोविड 19 विशिष्ट जीन का परीक्षण किया। वैज्ञानिकों ने 8 और 27 मई के सीवेज वाटर का परीक्षण किया और ये पाया कि 27 मई को वायरस की मात्रा 8 मई की तुलना में 10 गुना ज्यादा थी। आईआईटी गांधीनगर ने गुजरात जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र और गुजरात प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के सहयोग से इस अध्ययन को संचालित किया और इस पर क्या कह रहे हैं हमारे विशेषज्ञ, आइए सुनते हैं।
मटेरियल सार्स सी टू का हमने अहमदाबाद के एक हॉस्पिटल का वेस्ट जिस सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट पे जाता था, वहाँ पे हमने एट मई आठ मई और सत्ताईस मई को सैंपल लिए और उसमें इन्फ्लुएंट और एफ्लुएंट दोनों लिए, ट्रीटमेंट से पहले का सैंपल और ट्रीटमेंट के बाद का नमूना लिया गया और उसको हमने उससे आरएनए एक्सट्रैक्ट करके हमने एम्पलीफाई किया जीन को और तीन जीन का पता लगाया जो कि SARS C O V two virus का होता है। हमने इन्फ्लुएंट में दोनों दिन तीनों जीन पाए और एफ्लुएंट में कोई जीन नहीं था। एट्थ मई को जितना जीन, जितना कॉपी नंबर ऑफ कॉपी थे उससे दस गुना ट्वेंटी सेवेंथ को थे। और जब हमने मिलाया कि अहमदाबाद में पेशेंट कितने बढ़े थे उस दौरान, तो उस दौरान एक्टिव केसेज की संख्या दुगुनी हुई हो गई थी। हम इसमें से जो लोग रिकवर कर गए हैं उनकी नंबर, उनका नंबर हटा चुके हैं। उसके बाद हमें दो गुनी पेशेंट का संख्या बढ़ा था और जेनेटिक लोड टेन गुना बढ़ा था। तो इसका मतलब है कि वेस्ट वाटर में जीन का बढ़ाव और पेशेंट के बढ़ाव का अनुपात निकाला जा सकता है और ये पहले पता लगाया जा सकता है कि सिटी में कितना पेशेंट्स चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं। इसके फायदे गिनाने के लिए हम ये कह सकते हैं कि एक तो हर व्यक्ति के पास जाके उसको जांच करना मुश्किल है, ऊपर से जिसको बीमार बीमार होता है उनके पास सिम्टम भी नहीं रहते हैं, कुछ लोग एसिम्टोमेटिक भी होते हैं, लेकिन इवन if symptomatic और या एसिम्टोमेटिक होंगे, इन्फेक्शन डेवलप होने से, सिम्टम डेवलप होने से के बहत्तर घंटा पहले से आदमी वो एक बीमार के शरीर से मरा हुआ genetic material SARS CoV two का निकलने लगता है, एक्सक्रीट होने लगता है, उत्सर्जित होने लगता है।
ठीक है।
तो इसलिए हम ये वेस्ट वाटर का में अगर जाँच करते रहेंगे तो हमें पता चलेगा कि नंबर ऑफ़ पेशेंट जो है, पेशेंट रोगियों की संख्या बढ़ रही है कि घट रही है कि सामान्य है।
COVID 19 महामारी के संकट के समय में कोरोना योद्धाओं के अलावा देश की जीवन रेखा कही जाने वाली भारतीय रेल अहम योगदान दे रही है। एक तरफ जहाँ कोरोना संक्रमण से यात्रियों को बचाने के लिए रेलवे सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम कर रहा है, वहीं कोरोना मरीजों की देखभाल के लिए भी कदम उठाए जा रहे हैं। भारतीय रेलवे ने कोरोना मरीजों को क्वारंटाइन करने के लिए अतिरिक्त इंफ्रास्ट्रक्चर के तौर पर कोच तैयार किए हैं, जिन्हें राज्य सरकारों के अनुरोध पर जरूरत के मुताबिक तैनात किया जा रहा है। COVID 19 महामारी से निपटने की तैयारियों के तहत रेलवे ने 5000 से अधिक नॉन एसी कोचों को कोविड 19 मरीजों की देखभाल के लिए कोविड केयर सेंटर में तब्दील किया है। रेलवे ने कहा कि नीति आयोग व स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार नॉन एसी डिब्बे एसी डिब्बों की तुलना में कोविड 19 के नियंत्रण के लिए अधिक उपयुक्त हैं। गर्मी से बचाव और तापमान नियंत्रित करने के लिए रेलवे कोच की छत को विशेष वस्तु से ढका गया है। रेलवे इन आइसोलेशन कोच में तापमान को नियंत्रित रखने के लिए विभिन्न विकल्पों पर भी काम कर रहा है। कोविड केयर सेंटर में तब्दील ट्रेनों के डिब्बों को ठंडा रखने के मद्देनजर रेलवे गर्मी रोकने वाले पेंट और बाँस की चिक के अलावा बबल रैप्स जैसे नए तरीकों का इस्तेमाल किया जा रहा है। रेलवे के मुताबिक रेलवे के कोरोना केयर सेंटर मरीजों की मूलभूत जरूरतों से लैस है, जिसमें नहाने के लिए शावर, मच्छरदानी, bio toilet, plug, oxygen cylinder और अन्य सुविधाएँ भी शामिल हैं। बोगियों में बड़े आकार के पंखे लगाए गए हैं। इसके साथ ही हवा की निकासी की भी उचित व्यवस्था की गई है। आइए इस पर सुनते हैं हमारे विशेषज्ञ क्या जानकारी दे रहे हैं।
भारतीय रेल ने 215 स्टेशन पे कोविड केयर कोचेस को रखा गया ये पूरे देश में है। 5231 मतलब 5231 कोचेस टोटल हमने बनाए हैं, कन्वर्ट किए हैं। हमारे पास कैपेसिटी है कि 20,000 तक कोचेस भी हम शॉर्ट नोटिस में बना सकते हैं। दिल्ली में हमने सात से आठ स्टेशन पे इन कोचेस को रखा है। इसमें उम्मीद है कि आज से कुछ पेशेंट्स आने शुरू हो जाएँगे। ये सारे पेशेंट्स दिल्ली की स्टेट गवर्नमेंट के जो हॉस्पिटल्स हैं उनसे रिफर होके आएँगे। इन कोचेज में हमने हर तरह की व्यवस्था के रखी है। दिल्ली के कोचेज में कैटरिंग हम रेलवे की तरफ से देने जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त जो डॉक्टर्स की व्यवस्था है वो आर्मी की तरफ से रहेगी, जो क्लीनिंग और सैनिटेशन की व्यवस्था रहेगी वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से रहेगी। बाकी और जो मेंटेनेंस की व्यवस्था होगी, वाटरिंग की, वो सारा रेलवे की तरफ से किया जाएगा। तो ये कि ज्वाइंट प्रयास है जो हम देश में करने जा रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलके, हेल्थ केयर।
जो वर्कर्स हैं उनके साथ मिलके हमारा प्रयास ये है कि किसी भी तरह से जो हमारे कुछ पेशेंट्स हैं जिनको कि माइल्ड सिम्टम होता है, उनको किसी भी तरह की असुविधा ना हो और अगर ज़रूरत पड़े तो रेलवे बिल्कुल तैयार है ये कोचेस लेके कि लोगों को उनमें शिफ्ट किया जा सकता है।
भारत समेत पूरे विश्व में एंटी कोरोना वायरस दवा और वैक्सीन विकसित करने के लिए शोध लगातार जारी हैं और इसी बीच एक अच्छी खबर ये आई कि भारत में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए drug controller general of India यानी कि डीसीजीआई ने कोविड 19 के इलाज के लिए एंटीवायरल ड्रग फेविपिरविर उपयोग को मंजूरी दी है। मुंबई की ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा निर्मित कोरोना वायरस के मरीजों के उपचार के लिए एंटीवायरल ड्रग फेविपिरविर को कुछ शर्तों के साथ मंजूरी दी गई है। ये ड्रग फेबिफ्लू नाम के ब्रांड के अंतर्गत उपलब्ध होगी और 200 मिलीग्राम की प्रत्येक गोली की कीमत एक सौ तीन रुपए निर्धारित की गई है। डीसीजीआई ने आपातकाल स्थिति में इस दवा के प्रयोग का रास्ता साफ किया है। नियम के मुताबिक फेविपिरविर दवा के इस्तेमाल के लिए कोविड 19 मरीजों के परिजनों से मंजूरी लेनी होगी। डीसीजीआई ने कहा कि फेविपिरविर दवा के कोर्स की अवधि 14 दिन है और इस दवा को पहले 1000 रोगियों को देने के साथ स्थिति की मॉनिटरिंग की जाएगी। इसे अस्पतालों और केमिस्ट की दुकानों पर उपलब्ध कराया जाएगा और इसे सिर्फ मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन के तहत ही बेचा जा सकेगा। फेविपिरविर दवा को हरी झंडी मिलने के बाद निर्माता कंपनी पूरे देश में 10 प्रमुख सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल से चिन्हित 150 रोगियों के साथ फेविपिरविर के स्टेज 3 के क्लिनिकल ट्रायल की योजना बना रहे हैं। उल्लेखनीय बात यह है कि ग्लेनमार्क के अलावा हेटेरो ड्रग्स और सिप्ला जैसी भारत की दवा कंपनियों ने भी कुछ दवाओं को पुनर्प्रयोग के तौर पर तैयार किया है, जो कोरोना वायरस रोगियों के इलाज में मदद कर सकती है। फेबिफ्लू के अलावा कोविफर, सिप्रम जैसी दवाओं को भी भारत में कोविड 19 रोगियों के लिए परीक्षण की अनुमति दे दी गई है। तो आज के इस अंक में बस इतना ही। बुलेटिन कोविड 19 के अगले अंक में हम फिर हाजिर होंगे। तब तक हमें दीजिए अनुमति। नमस्कार।